गुड इवनिंग बच्चों R M S online classes में आपका स्वागत है। क्लास टेंथ का हम लोग क्लास टेंथ का सब्जेक्ट मैथ देख रहे थे, जिसमें कि trigonometry स्टार्ट करने जा रहे हैं। trigonometry यानी त्रिकोणमिति। तीन, थ्री मीन्स तीन, कौन तो कौन हुआ, मिति मीन्स माप, यानी त्रिभुज, यानी त्रिभुज में जैसे तीन कोण होता है, तीन कोणों की माप, तो उसी प्रकार से पढ़ेंगे। त्रिभुज में भी पढ़ेंगे, कौन सा त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। तो त्रिकोणमिति में हम लोग समकोण त्रिभुज का बात करते हैं। उसमें से जो है आप लोग जानते हैं इसको क्या कहते हैं, कर्ण। समकोण के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं। इसके बाद फिर यहाँ पर जो है नीचे जो है बी एस, यानी इसको क्या बोलते हैं, बेस कहते हैं, यानी आधार बोलते हैं। और उसी प्रकार से इसको लंब बोलते हैं। ये भी क्या हुआ, लंब। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, हाइपोटेनस, हाइपोटेनस, ठीक है। और यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर। और नीचे जो है आपका बेस हुआ, ठीक है। तो इसको किससे सूचित करते हैं, इसको एच से करते हैं, इसको पी से करते हैं, और नीचे इसको बी से करते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिए, अगर यदि यहाँ पर मान लीजिए थीटा मान लिए, यहाँ पर सी वाला कौन क्या माने, थीटा, तो इसके सामने जो होगा उसको लंब कहेंगे, इसके सीधा में जो होगा उसको क्या कहेंगे, लंब। थीटा के सामने क्या कहलाता है, लंब। और जो है यानी बी एस, यानी नीचे क्या हुआ इसका बेस। कर्ण कभी नहीं बदलता है, इसको ध्यान रखना है, कर्ण कभी नहीं बदलता है। तो इस प्रकार से हम लोग देखिए यहाँ पर आप लोग को फार्मूला टोटल बता रहे हैं। त्रिकोणमिति में हम लोग जो है छः फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे, छः फलन है त्रिकोणमिति के, तो उसके बारे में ध्यान दीजिएगा। पहला है आपका साइन, पहला कौन है, साइन। तो साइन थीटा बराबर याद रखना है लंब बटे कर्ण। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। तो लंब को किससे सूचित किए थे, पी से, तो इसको क्या बोलेंगे, पी। और कर्ण को एच से, तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, एच। दूसरा इसी प्रकार से कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर तो आधार बटे कर्ण। कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। तो आधार यहाँ पर क्या है, बी। आधार देखिए यहाँ पर किससे सूचित है, बी से। यहाँ पर क्या हो गया, बी और बटे एच, बी बटे एच। इसी प्रकार तीसरा नंबर आपका हो जाएगा टेन थीटा। तीसरा क्या होगा, टेन थीटा। टेन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार। टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, लंब यानी पी और आधार यानी बी से सूचित करेंगे, ठीक है। अगला है four number cot theta. Cot theta tan का उल्टा जस्ट हो जाता है, आधार बटे क्या हो जाएगा लंब, आधार बटे लंब यानी आधार बी और बटे पी, ठीक है। अब पांचवा नंबर इसी प्रकार से हो जाएगा सेक थीटा। सेक थीटा क्या हो जाएगा, ये कॉस का उल्टा है, जैसे टेन का उल्टा क्या हुआ कॉट, उसी प्रकार कॉस का उल्टा क्या हो जाएगा सेक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका उल्टा कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, तो कर्ण क्या है एच और बटा बी। और अगला जो बचा छठा नंबर आपका, छठा नंबर क्या हो जाएगा कॉसेक। कॉसेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, इस साइन का उल्टा होगा। साइन क्या था लंब बटे कर्ण, तो इसका साइन का उल्टा कॉसेक होता है, तो क्या हो जाएगा इसका जस्ट उल्टा कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब, तो कर्ण कितना है एच बटा पी। तो इस प्रकार से हम टोटल छः त्रिकोणमिति फंक्शन देखें। पहला कौन सा है साइन, दूसरा cos, tan, cot, sec, cosec. तो यहाँ पर ध्यान रखना है आपको, अगर यदि थीटा का मान बदल दे तो इसका कोण भी बदल जाएगा, इसका लंब और आधार बदल जाएगा। ध्यान दीजिए, पहला जैसे ए बी सी त्रिभुज यहाँ पर लिए थे, यहाँ पर सी कौन माने थे थीटा, अब मान लीजिए यहाँ पर मान लिए हम थीटा, तो इसके सामने जो होगा उसी को क्या बोलेंगे लंब, तो यहाँ पर मेरा हो जाएगा लंब ए कोण के लिए, और यहाँ पर आधार हो जाएगा इसको कहेंगे। और कर्ण कभी नहीं बदलता है, याद रखना है, कर्ण कभी नहीं, कर्ण कभी नहीं बदलता है। तो यहाँ पर क्या बोलें, यहाँ पर अगर दी ए कोण मान लीजिए थीटा है, तो यहाँ पर इसके सामने जो होगा वो क्या कहलाएगा लंब हो जाएगा, और इसके बगल में है ये क्या हो जाएगा आधार हो जाएगा। लंब और आधार बदल सकता है लेकिन कर्ण कभी नहीं बदलता है। कर्ण तो देखिए इसमें भी पहला फिगर में भी कर्ण वही था, तो यहाँ पर सी था तो इसके लिए यहाँ सीधा वाला जो था इसके सामने जो कौन था वो क्या हुआ लंब। उसी प्रकार ए कौन है तो इसके सामने क्या हुआ लंब हो गया, ये क्या हुआ आधार। तो लंब और आधार बदलता है, कर्ण कभी नहीं बदलता, यानी कौन पे ही डिपेंड करेगा कौन कहाँ पर ले रहे हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको। अब देखिए इसको याद करने का ट्रिक, इसको याद रखना है आप लोग को, क्या बोले साइन, साइन किसका उल्टा था, साइन था कॉसेक का, साइन किसका है? साइन थीटा कॉसेक का उल्टा है। फिर कॉस किसका था? सेक का, कॉस किसका है? सेक। और उसी प्रकार से टेन किसका उल्टा होगा? कॉट का, टेन किसका होगा? कॉट का। तो साइन का उल्टा क्या होगा? कॉसेक, कॉस का सेक, टेन का कॉट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अब इसको देखिए याद करने का और एक ट्रिक क्या है, आप लोग नहीं पढ़े होंगे, इसको ध्यान दीजिएगा। देखिए इसको याद करने का एक ट्रिक है छोटा सा, ध्यान दीजिएगा। जैसे कि पाकिस्तान भूखा प्यासा, पाकिस्तान भूखा प्यासा, और हिंदुस्तान हरा भरा। देखिए इसको ट्रिक के समझना है। पाकिस्तान यानी पी से पाकिस्तान, बी से भूखा हुआ, अब पी से प्यासा हुआ, फिर एच से हरा होता है, एच से, एच से हिंदुस्तान हुआ, एच से हरा भी होता है, अब बी से क्या होता है, भरा होता है, भरा होता है। तो यहाँ पर देखिए जैसे इसको बोलेंगे साइन, मान लीजिए क्या है साइन थीटा, तो देखिए यहाँ पर साइन थीटा बराबर अभी बताए हैं, साइन थीटा पर ध्यान दीजिए क्या बताए हैं, साइन लंब बटे कर्ण यानी पी बाय एच है ना। तो उसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिएगा साइन थीटा बराबर क्या हुआ, पी बाय एच। पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, पी से क्या हुआ पाकिस्तान, एच से क्या हुआ हिंदुस्तान, तो साइन थीटा बराबर क्या हुआ पी बाय एच, ठीक है। उसी प्रकार से अगला है कॉस थीटा, अगला क्या मानेंगे कॉस थीटा। तो कॉस थीटा मेरा क्या होता है, अभी बताए थे कॉस थीटा बराबर, यहाँ ध्यान दीजिए बी बाय एच। तो उसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए कॉस थीटा बराबर क्या होगा, तो भूरा और हरा, तो बी और यहाँ एच, तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा बी और एच यानी बी बाय एच, ठीक है। इसी प्रकार से तीसरा है क्या हुआ, प्यासा और भरा है, तो पी से प्यासा, तो इसमें क्या ले लेंगे टेन ले लीजिए, क्या ले लीजिए टेन, टेन थीटा। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है पी बाय बी। अब नीचे में इसी प्रकार से हम लिख सकते हैं साइन का उल्टा क्या बताएँ कॉसेक, तो यहाँ पर साइन का उल्टा क्या ले लेंगे कॉसेक थीटा। इसी प्रकार कॉस का उल्टा क्या बोले हैं सेक, और इसी प्रकार टेन का उल्टा कॉट। तो याद हुआ, देखिए तो ध्यान से, साइन का उल्टा क्या हुआ sine theta P by H, तो cosec theta H by P, इसका उल्टा जस्ट उल्टा H by P. Cos theta बराबर क्या हुआ B by H, sec theta बराबर क्या हुआ एच बाय बी, जस्ट उल्टा देना है। और tan theta P by B, तो इसका कॉट का क्या होगा बी बाय पी, इसका उल्टा कर दिए हैं, ठीक है। अब यहाँ ध्यान देना है, इसको याद रखना है टोटल को। अब जो है आगे फार्मूला फिर है, आगे देखिए तो फार्मूला इसी प्रकार से हम लोग देखेंगे।
इसी प्रकार से हम लोग पढ़े हैं फार्मूला, जैसे कि कहेगा साइन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर, तो याद रखना है sine T ninety minus theta cos theta, sine ninety minus theta cos theta. अगर यदि कहेगा cos ninety minus cos ninety minus theta तो क्या हो जाएगा, cos ninety minus theta sine theta, इसका जस्ट उल्टा, साइन का कॉस, कॉस का साइन, ये कुछ नहीं है। तीसरा नंबर इसी प्रकार टेन नाइन्टी माइनस थीटा, तो क्या होगा, tan ninety minus theta cot theta. फिर चार नंबर इसी प्रकार से टेन के बाद क्या हो जाएगा, टेन के बाद क्या हो जाएगा, कॉट। इसी प्रकार से हम बताए थे टेन के बाद कॉट होगा, तो उसको ध्यान दीजिएगा, टेन के बाद cot, cot ninety minus theta क्या हो जाएगा, टेन का कॉट का टेन। इसी प्रकार से चार नंबर जो है आपका हो जाएगा पाँच number sec theta, sec ninety minus theta, sec हो जाएगा कॉसेक का, सेक किसका हो जाएगा उल्टा, सेक हो जाएगा कॉसेक, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे कॉसेक थीटा। अगला लास्ट नंबर जो हो जाएगा आपका cosec theta, cosec ninety minus theta, तो कॉसेक नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा, सेक थीटा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्या बोले, पहला पहला क्या हुआ साइन, साइन थीटा और क्या हुआ sine ninety minus theta cos theta, फिर cos ninety minus theta sine theta, tan ninety minus theta cot theta, cot ninety minus theta tan theta, sec ninety minus theta cosec, फिर cosec ninety minus theta sec, sine cos cos sine, ठीक है, इसको याद रखना इसी प्रकार से। अगला जो है हम लोग पढ़ेंगे इसी प्रकार से, अगला ध्यान दीजिएगा फार्मूला, इसी प्रकार और फार्मूला है, बहुत सारा फार्मूला है त्रिकोणमिति में, सबको याद रखना है तब ये सवाल बनेगा। तो अगला जैसे हम फार्मूला पढ़े हैं, याद कीजिए, पढ़े हैं आप लोग, sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है वन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो इसी में अगर दी बोल देगा साइन स्क्वायर थीटा बराबर, तो ये देखिए हम प्लस में उधर चल जाएगा तो किसमें हो जाएगा माइनस में, तो क्या हो जाएगा one minus cos square theta, sine square theta बराबर क्या होगा one minus cos square theta. इसी में अगर दी बोल देगा साइन थीटा स्क्वायर है तो उधर चल जाएगा तो किसमें बदल जाएगा रूट में, तो क्या हो जाएगा one minus cos square theta, ठीक है। इसी में और बोल सकता है अगर दी कह दे कॉस स्क्वायर थीटा क्या होगा, तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन माइनस उधर चल जाएगा one minus sine square theta. इसी प्रकार से कह देगा कॉस थीटा क्या होगा, तो क्या बोल सकते हैं कॉस थीटा बराबर यहाँ पर स्क्वायर, यहाँ पर स्क्वायर है उधर चल जाएगा तो रूट में तो one minus sine square theta. इसी प्रकार से दूसरा फार्मूला इसी का क्या था, एक फार्मूला और था sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है वन। हाँ, तो यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, ये माइनस में उधर जाएगा किसमें हो जाएगा प्लस में, तो यहाँ वन पहले देंगे बराबर के उस साइड वन है, प्लस इधर क्या हो जाएगा टेन थीटा यानी tan square theta, sec square theta बराबर क्या हुआ one plus tan square theta. इसी प्रकार से अगर माइनस सॉरी स्क्वायर उधर चल जाएगा तो किसमें बदल जाएगा रूट में, तो one plus tan square theta. इसी प्रकार से अगर दी बोल देगा टेन स्क्वायर थीटा, तो ध्यान दीजिए टेन स्क्वायर को उधर कर दिए तो इस सेक स्क्वायर इधर चलेगा कितना हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा sec square theta minus one, क्या हो जाएगा sec square theta minus one, ठीक है। फिर टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर है उधर चल जाएगा तो रूट में हो जाएगा sec square theta minus one, ठीक है। इसी प्रकार से अगला है, अगला फॉर्मूला तीसरा नंबर, तीसरा number cosec square theta minus cot square theta बराबर क्या होता है वन, ये भी वन होता है। देखिए साइन स्क्वायर में वन था, sine square theta cos square theta one, sec square theta minus tan square theta one, फिर cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। तो यहाँ पर अगर दी बोल देंगे कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ वन, ये माइनस है तो इधर आ जाएगा किसमें प्लस में, one plus cot square theta, ठीक है। तो अगला जो है इसी प्रकार से इसमें स्क्वायर है तो उधर चल जाएगा रूट में बदल जाएगा, तो क्या हो जाएगा मेरा स्क्वायर है तो उधर चल जाएगा रूट में, तो root under one plus cot square theta, ठीक है। अगला जो है इसी प्रकार से अगर दिखाएगा cot, cot square theta, cot square theta तो क्या हो जाएगा उधर चल जाएगा प्लस में, इधर माइनस में आ जाएगा, तो cosec square theta minus one, तो कॉट स्क्वायर थीटा बराबर, तो इसी में अगला कॉट स्क्वायर थीटा बराबर इस स्क्वायर उधर चल जाएगा तो cosec square theta minus one, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है आप लोग को। अगला इसी प्रकार से इसमें देखिए टोटल पंद्रह फार्मूला हो गया, इसमें पाँच तो बताए, फिर इसमें पाँच गो, और इसमें भी कितना है पाँच फार्मूला, तो इस पाँचों तो इसको याद रखना है। ये माइनस स्क्वायर यहाँ पर नहीं होगा, ये रूट उधर चल गया ना। तो इसी प्रकार से अगला फार्मूला ध्यान दीजिएगा। अगला फार्मूला इसी प्रकार से त्रिकोणमिति में ही अगला फार्मूला है sine theta into cosec theta बराबर वन। फिर था साइन थीटा बराबर वन बटा इस गुना में इधर नीचे आ जाएगा भाग में कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा, ठीक है। तो sine theta one by cosec, अगर दिखाएगा कॉसेक थीटा तो क्या हो जाएगा वन बाय साइन ना, कॉसेक थीटा और क्या हो जाएगा वन बाय साइन थीटा। तो एक फार्मूला इसी प्रकार से अगला फिर है tan theta into cot theta बराबर क्या होता है one. Tan theta into cot theta बराबर वन, तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बटा कॉट थीटा। और फिर इसी प्रकार से कॉट थीटा, इसी में बोलेंगे कॉट थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बाय टेन थीटा ना। और एक फार्मूला है इसी प्रकार से, एक और फार्मूला क्या है, एक बचा cos theta into sec theta, cos theta into sec theta बराबर क्या होता है वन। छठा नंबर फार्मूला, तो sec theta into cos theta बोलिए या cos theta into sec theta बराबर वन, तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बटा सेक थीटा, वन बटा सेक थीटा। और अगर दिखाएगा सेक थीटा बराबर क्या होगा, क्या बोलिएगा वन बाय कॉस थीटा ना, वन बाय कॉस थीटा। इसको भी याद रखना है। तो इस प्रकार से आप लोग का टोटल फार्मूला को ध्यान रखना है। अब अगला फार्मूला है मान जो है, अगला मान को याद रखना है। तो मान को ध्यान में रखने के लिए आप लोग को टोटल मान याद रखना है, जितना भी टोटल मान कितना है त्रिकोणमिति का ही, तो यहाँ पर त्रिकोणमिति का टोटल मान को देखना है। देखिए देखिए इसी प्रकार से हम मान बता रहे हैं। पहला जो है इधर लिख देते हैं डिग्री, इधर लिखेंगे जीरो डिग्री, इधर लिखेंगे अगला क्या होगा तीस डिग्री, तीस डिग्री को ही बोलते हैं पाई बाय सिक्स, ठीक है, रेडियन में। इसी प्रकार से फिर लिखते हैं पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री क्या बोलते हैं पाई बाय फोर, इसको भी याद रखना है। इसी प्रकार से फिर सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री यानी पाई बाय थ्री। फिर अगला जो है इसी प्रकार से नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री को क्या बोलते हैं पाई बाय टू, रेडियन में होता है। तो ये सब इंटर में जाइएगा ना तो और अच्छा से सीखिएगा, पाई बाय रेडियन वाला सब सवाल इंटर में है। तो इसमें अब जो है पहला ले लिए कौन सा साइन, पहला कौन सा लिए साइन, साइन जीरो का मान कहेगा तो क्या बोलना है जीरो, साइन जीरो का मान जीरो। फिर कहेगा साइन तीस, यानी साइन तीस का या साइन पाई बाय सिक्स, यहाँ पर पाई का मान एक सौ अस्सी होता है तो एक सौ अस्सी में भाग दीजिएगा छः से कितना आएगा तीस ना आएगा। तो यहाँ पर जो है या फिर ये बोलिए या ये बोलिए, दोनों में से कोई भी बोल सकते हैं। साइन तीस डिग्री का मान, तो साइन तीस का मान याद रखना है वन बाय टू, साइन तीस का मान वन बाय टू। फिर साइन पैंतालीस, फिर कितना है साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस का मान one by root two, sine पैंतालीस कितना होता है वन बाय रूट टू। फिर साइन साठ, फिर साइन साठ का मान जो है अगला क्या हो जाएगा रूट थ्री बाय टू, क्या हो जाएगा रूट थ्री बाय टू। फिर इसी प्रकार से साइन नब्बे का मान वन होता है, साइन नब्बे का मान वन। तो इस साइन कंप्लीट हो गया, पहला साइन कंप्लीट हुआ। अब दूसरा जो है इसी प्रकार से साइन के बाद क्या होगा कॉस, साइन के बाद क्या लेना है कॉस। तो कॉस देखिए ध्यान दीजिएगा, कॉस जैसे साइन जीरो का मान कितना था जीरो, यहाँ साइन नब्बे का मान कितना था वन, तो यहाँ कॉस जीरो में आ जाएगा वहाँ नाइन्टी वाला, यहाँ पर कॉस जीरो का मान कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है, कॉस जीरो का मान वन। इसी प्रकार से जो साइन साठ में है वही चीज़ कॉस कितने में आ जाएगा तीस में, तो यहाँ पर कितना था साइन साठ में रूट थ्री बाई टू, तो कॉस में तीस में कितना आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, ठीक है। साइन तीस का मान कितना है, सॉरी साइन पैंतालीस का मान वन बाई रूट टू, तो कॉस पैंतालीस का भी मान वन बाई रूट टू, दोनों का मान बराबर होता है। फिर यहाँ पर साइन तीस का मान कितना है, साइन तीस का मान वन बाई टू, तो उसी प्रकार से कॉस साठ में चल जाएगा ये वन बाई टू, ठीक है। और जैसे साइन जीरो का मान जीरो है तो कॉस नब्बे में चल जाएगा ये जीरो, ठीक है, ये कोना कोना यहाँ गिना हो गया, ठीक है। इस तरह से देखिए बदला एक नहीं, लेकिन बीच वाला नहीं बदलेगा। तो ये कौन सा हो गया मान, ये आपका हो गया कॉस। अगला है टेन, अगला कौन होगा टेन, तो टेन थीटा बराबर, तो टेन थीटा बराबर जैसे कि जीरो बटा वन, देखिए टेन थीटा एक फार्मूला होता है वो सब आगे बताएंगे। तो टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। तो यहाँ पर देखिए साइन थीटा बटे कॉस था, यहाँ से जैसे कि क्या था साइन जीरो का मान जीरो, साइन जीरो और कॉस जीरो, यानी साइन थीटा बटे कॉस थीटा जीरो बटा वन कितना होता है जीरो बटा वन जीरो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो, टेन जीरो का मान जीरो, फिर टेन कितना है तीस, तो साइन थीटा बटे कॉस थीटा आता है टेन थीटा में, तो यहाँ पर साइन थीटा बटे कॉस थीटा रखेंगे टू टू कट जाएगा, क्या बचेगा वन बाय रूट थ्री, क्या बचेगा टू टू कट गया तो वन बाय रूट थ्री। इसी प्रकार से टेन में ये रूट टू रूट टू कट जाएगा तो क्या बचेगा वन बचेगा। फिर टेन के बाद यहाँ पर टेन कितना का मान, टेन पैंतालीस का मान कितना हुआ वन, टेन तीस का मान कितना हुआ वन बाय रूट थ्री। फिर टेन साठ का मान यहाँ पर कितना कटेगा रूट टू, सॉरी यहाँ टू टू कटेगा, क्या बचेगा रूट थ्री बचेगा, ठीक है। फिर टेन नब्बे का मान तो one by zero, tan tan theta बराबर क्या बोला है साइन थीटा बटे कॉस थीटा, तो दोनों को बटे करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बटा जीरो, वन बटा जीरो क्या होता है इन्फिनिटी, या इसी को क्या बोलते हैं अपरिभाषित ना, अपरिभाषित। अगला जो है आपका कौन सा हो जाएगा टेन के बाद कॉट, अगला कौन सा लेना है कॉट, तो ध्यान दीजिएगा कॉट, कॉट कितना का मान, कॉट ज़ीरो लेंगे तो यहाँ अभी बताए थे जिस तरह साइन और कॉस में हुआ तो उसी प्रकार से यहाँ इन्फिनिटी इधर आ जाएगा, या इसको पलटा दीजिए तो क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी यहाँ पर आ जाएगा अपरिभाषित। फिर यहाँ कॉट कितना है तीस, कॉट तीस जो टेन टेन साठ में वही यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ पर रूट थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर टेन पैंतालीस का मान वन था, टेन पैंतालीस का मान कितना था वन, फिर उसी प्रकार कॉट पैंतालीस का मान कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। फिर टेन साठ का मान कितना है रूट थ्री, तो यहाँ पर जो है अब यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा टेन तीस का मान वन बाय रूट थ्री है, तो कॉट साठ में चलाएगा ये चीज़, तो क्या हो जाएगा वन बाय रूट थ्री, ठीक है। और यहाँ पर जीरो है तो इसका यहाँ पर जीरो आ जाएगा कॉट में, तो यहाँ क्या हो जाएगा जीरो ना। तो इसी प्रकार से अगला जो है, अगला इसी प्रकार से कौन सा होगा, टेन के बाद सेक, सेक कौन सा, सेक जीरो, सेक जीरो, तो सेक जीरो का मान यहाँ पर देखिए सेक जीरो जो है इसका उल्टा सेक कॉस कॉस का उल्टा बताए थे, तो इसका उल्टा देंगे तो वन बाय क्या हो जाएगा वन, तो वन बाय वन का मान कितना होता है वन। इसी प्रकार से बताए थे अगला जो है कौन है सेक तीस, सेक तीस का मान, तो इसको पलटा दीजिए, कॉस सेक का उल्टा कॉस होता है तो इसको पलटा देंगे तो क्या हो जाएगा टू बाय रूट थ्री ना। इसी प्रकार से सेक कितना पैंतालीस, सेक पैंतालीस तो कॉस पैंतालीस को पलटा दीजिए तो यहाँ पर कितना हो जाएगा रूट टू हो जाएगा। फिर इसी प्रकार से अगला जो है आपका कितना है सेक साठ, तो सेक साठ लेना है तो कॉस किसको मतलब पलटाना है साठ को, कितना हो जाएगा इसको पलटाइएगा तो टू हो जाएगा, टू बटा वन यानी टू लिखेंगे। इसी प्रकार से इसको पलटाइएगा तो क्या हो जाएगा जीरो है तो इसको पलटा दीजिएगा तो, तो वन बाय जीरो, तो वन बाय जीरो कितना होता है इन्फिनिटी यानी अपरिभाषित। अगला जो बचा आपका एक और बचा है, ठीक है। अगला कौन सा बचा कॉसेक, कौन सा बचा कॉसेक, कॉसेक किसका उल्टा आता है आप लोग जान रहे हैं, कॉसेक जो है आपका किसका उल्टा हो जाएगा साइन का। तो यहाँ पर जैसे साइन, तो यहाँ पर या इन्फिनिटी है तो यहाँ भी इन्फिनिटी ले सकते हैं, ये बदल जाता है, चेंज होता है, आप लोग जान रहे हैं, इसको भी बताएं। तो उसी प्रकार से यहाँ पर जो है या फिर इसका चेंज कर सकते हैं या इसको उल्टा दीजिए। तो यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा, साइन का उल्टा कॉसेक का उल्टा साइन भी होता है या साइन का उल्टा कॉसेक। तो यहाँ पर कॉसेक तीस है तो कॉसेक तीस है तो कितना हो जाएगा, इसको पलटाइएगा तो क्या हो जाएगा टू बाय वन यानी टू, या फिर यहाँ से भी ले सकते हैं टू। जैसे सेक साठ में वही चीज़ कॉसेक तीस में आ जाएगा। अब बताएं ये दोनों क्या होता है सेम होता है, तो हरदम बराबर होगा। यहाँ पर या इसको पलटा दीजिए तो रूट टू हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या है, कॉसेक साठ, तो इसको पलटा दीजिए, यहाँ पर इसको पलटा दीजिए, या इठो लिख दीजिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू बाय रूट थ्री। फिर इसी को पलटा दीजिए, वन को पलटा दीजिएगा कितना हो जाएगा, वन। तो इस तरह से हम लोग त्रिकोणमिति में आप लोग को मान निकालने के लिए बता दिए। मान को टोटल को याद रख लेना है, ठीक है। इससे जो है टोटल त्रिकोणमिति में सवाल सब बनेगा, बहुत सारा ऑब्जेक्टिव पूछता है तो इसी से बनेगा आपका। अब इसमें ध्यान देना है कि इसमें किसका किसका मान बराबर है। देखिए तो देखिए तो बराबर किसका किसका मान है, साइन और कॉस का मान कितना का मान बराबर है, साइन पैंतालीस का मान और कॉस पैंतालीस का मान याद रखना बराबर होता है। साइन पैंतालीस का मान कितना होता है, वन बाय रूट टू, और कॉस पैंतालीस का मान वन बाय रूट टू। फिर इसी प्रकार टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, वन, तो कॉट पैंतालीस का मान कितना होता है, वन, दोनों बराबर हुआ। फिर इसी प्रकार से अगला देखिए सेक पैंतालीस का मान वन बाय रूट टू, तो कॉसेक पैंतालीस का भी मान वन बाय रूट टू, तो ये दोनों यानी तीन ठो मान बराबर हुआ। देखिए यहाँ पर साइन कॉस का मान बराबर पैंतालीस में, फिर टेन कॉट का मान पैंतालीस में बराबर, सेक कॉसेक का मान पैंतालीस में बराबर। तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला जो है इसमें ध्यान देना है कि अब देखिए किसका किसका मान बढ़ रहा है और घट रहा है, ध्यान दीजिए तो। तो साइन में अगर दी थीटा का मान देखिए बढ़ रहा है, साइन में किसका मान, अगर दी थीटा का मान देखिए, थीटा पहले कितना है जीरो, इसके बाद कितना हुआ तीस, इसके बाद पैंतालीस, तो इसके बाद साठ, इसके बाद नब्बे। तो साइन में ध्यान दीजिए अगर दी थीटा का मान बढ़ रहा है तो उसका मान भी देखिए बढ़ रहा है ना। साइन का मान पहले जीरो डिग्री हुआ, इसके बाद पहले जीरो हुआ मान, इसके बाद वन बाय टू तो बड़ा हुआ जीरो से, फिर वन बाय रूट टू ये भी बड़ा होगा, फिर इस तरह से रूट थ्री बाय टू ये बड़ा होगा, फिर इसके बाद वन आ गया, तो देखिए जीरो से वन तक गया तो एक तरह से बढ़ रहा है, तो साइन का मान बढ़ रहा है ना। और इसी प्रकार से अगला देखिए किसका मान बढ़ रहा है और किसी का, फिर देखिए वन है, इसके बाद जीरो आ गया तो ये तो घट गया। अगला देखिए टेन, तो टेन कितना है, टेन में जीरो का मान जीरो है, और इस तरह से वन आया पैंतालीस का मान, तो टेन पैंतालीस का मान वन आया तो बढ़ रहा है। फिर यहाँ पर देखिए रूट थ्री का मान वन दशमलव सेवन थ्री टू होता है, तो वन से बड़ा हुआ, तो वन यहाँ वन है, वन से बड़ा one point seven three two, तो ये बड़ा हुआ तो इसका मान मान बढ़ा, तो साइन का मान बढ़ा और किसका मान बढ़ा, टेन का मान बढ़ा है। अगला देखिए और किसका मान बढ़ रहा है, ये तो इन्फिनिटी है, अधिक है, तो यहाँ पर क्या हो गया जीरो आ गया, ये तो कम हो गया। फिर इसी प्रकार देखिए तो क्या हुआ वन है, इसके बाद देखिए यहाँ पर टू आ गया, आया ना टू, रूट टू है, रूट टू का मान वन पॉइंट कितना होता है वन फोर वन, तो इसी प्रकार इसके बाद टू, तो one point one four one से बड़ा हुआ कि ना टू बड़ा हुआ, तो यहाँ पर बढ़ा, फिर इन्फिनिटी, इन्फिनिटी मीन्स अनंत, बहुत सारा, तो यहाँ पर देखिए वन से टू तक गया, तो यहाँ पर इसका भी मान बढ़ा, इसमें किसका किसका मान बढ़ा ध्यान दीजिए, तो साइन का मान बढ़ रहा है थीटा का मान बढ़ने से, और किसका टेन का मान, और फिर किसका बोले सेक का, ये तीन का मान क्या हो रहा है बढ़ रहा है ना।
यानी थीटा का मान बढ़ाने से साइन का भी मान बढ़ता है और टेन का भी और सेक का भी। अगला देखिए अब किसका किसका मान घट रहा है, इसको ध्यान रखना है, इससे भी ऑब्जेक्टिव पूछता है। कॉस से, कॉस का मान देखिए तो कॉस का मान वन है, इसके बाद जीरो आ गया तो घट गया। फिर देखिए टेन इन्फिनिटी है, ज़्यादा है तो क्या हो गया, सॉरी कॉट में इन्फिनिटी है तो कम हो गया। फिर इसी प्रकार इन्फिनिटी है तो क्या हो गया, वन आ गया तो घट गया। इन्फिनिटी मीन्स बहुत सारा होता है ना, फिर इस तरह घटते जा रहा है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है किसका किसका मान बढ़ा और किसका किसका मान घटा। साइन, टेन और सेक का मान बढ़ता है, थीटा का मान बढ़ाने से इसका मान बढ़ता है। और फिर किसका किसका मान घटेगा, कॉस, कॉट और कॉसेक का मान घटता है। तो इसको लिख लीजिए तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा, आप लोग को याद भी रखना है इसको। तो यहाँ पर याद रखना है कि साइन और क्या बोले टेन और क्या था तथा क्या था सेक ना, सेक में थीटा का मान बढ़ने पर साइन का मान भी बढ़ता है, बढ़ता है। देखिए तो क्लियर हुआ, साइन, टेन और सेक में थीटा का मान बढ़ने पर साइन का भी मान बढ़ता है। अब दूसरा नंबर इसमें याद रखना है किसका किसका बोले थे, देखिए तो ध्यान से, कॉस, देखिए सी वाला देखिए तीनों है ना, कॉस, कॉट और कॉसेक ना, तीनों सी वाला ही है। तो यहाँ पर तीनों का मान घटता है थीटा का मान बढ़ाने से। तो क्या क्या लिखेंगे, कॉस, अगला क्या हो गया कॉट, अगला क्या हो गया कॉसेक तथा कॉसेक, कॉसेक में थीटा का मान, थीटा का मान बढ़ने पर, बढ़ने पर यहाँ साइन का ही नहीं, यहाँ पर साइन लिख दिए, पर तीनों का, तीनों का मान, तीनों का लिख दीजिए, तीनों का मान, यहाँ पर साइन नहीं, साइन टेन तीनों नहीं था, कॉस सेक तीनों नहीं था, यहाँ तीनों का मान भी बढ़ता है। तो उसी प्रकार से मान बढ़ने पर तीनों का मान, तीनों का मान भी बढ़ता, सॉरी घटता है, तीनों का मान भी घटता है, यानी कि मान बढ़ने पर तीनों का मान घटता है। यहाँ पर तीनों का मान बढ़ने पर उसका जो है तीनों का मान क्या होता है, तीनों का मान घटता है, ठीक है। यानी साइन, यहाँ पर क्या बोले, साइन, टेन और सेक में थीटा का मान बढ़ने पर तीनों का मान, तीनों का मान भी बढ़ता है, और कॉस, कॉट और कॉसेक में थीटा का मान बढ़ने पर तीनों का मान क्या होता है, घटता है, तीनों का मान घटता है, याद रखना, तीनों का मान क्या होता है, घटता है, ठीक है। इसको याद रखना, घटता है, ठीक है। और एक दो ठो फार्मूला है, इसको ध्यान रखना है आप लोग को। एक दो का और फार्मूला है, जैसे कि छूट गया ये दो फार्मूला, टेन थीटा बराबर क्या बोले, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। और एक फार्मूला है कॉट थीटा बराबर, इसका जस्ट उल्टा कर दो, कॉस थीटा बटे साइन थीटा ना। तो इस प्रकार से त्रिकोणमिति में जो है ये टोटल फार्मूला हो गया आप लोग का। तो इसको याद रख के रखना है। तो अगले दिन जो है हम आप प्रॉब्लम बताएंगे, सवाल, ठीक है। इसको मेन है यही चार्ट, इस चार्ट को अच्छे से याद रख लीजिएगा, ठीक। तो इतना ही रहने देते हैं, इतना ही रहने देते हैं, धन्यवाद।